नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आज हम राष्ट्रीय दल एवं उनके संस्थापक व अनिवार्य न्यूनतम आयु राष्ट्रपति ऑब्लिक राज्यपाल से रिलेटेड वीडियो लेके आए हैं, जो वेरी इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। जो लोग नए हैं, जो पहली बार चैनल पर आए हैं, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। और कोशिश ये की जाएगी कि इस वीडियो को अच्छी तरीके से समझ कर याद कर लिया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन ये है कि कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम 1985 में। ए ओ ह्यूम जो है 1985 में कांग्रेस के संस्थापक थे। और भाकपा के संस्थापक कौन थे? तो एम एन राय 1925। भाकपा के संस्थापक कौन थे? एम एन राय 1925 में। भाजपा के संस्थापक कौन थे? तो भाजपा के संस्थापक थे अटल बिहारी वाजपेयी 1980। और माकपा के संस्थापक कौन थे? ई एम एस डांगे 1964 में। माकपा के संस्थापक कौन थे? ई एम एस डांगे 1964 में। और बसपा के संस्थापक कौन थे? तो बसपा के संस्थापक थे कांशीराम 1984 में। तो इन पांचों पॉइंटों को फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं। कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम 1985। और भाकपा के संस्थापक कौन थे? एम एन राय 1925। अगला देख लेते हैं, भाजपा के संस्थापक कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी उन्नीस सौ सा-, 1980। और म-, माकपा के संस्थापक कौन थे? ई एम एस डांगे 1964। और बसपा के संस्थापक कौन थे? बसपा के संस्थापक थे कांशीराम 1984। और एनसीपी के संस्थापक कौन थे? शरद पवार 1999। अब चलते हैं अनिवार्य न्यूनतम आयु। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष और राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष। और उच्च, उच्चतम न्यायालय के लिए जो सेवानिवृत्ति होती है, यानी जो ह-, सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं उनकी 65 वर्ष, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए सेवानिवृत्ति आयु होती है 62 वर्ष, जो हाई कोर्ट के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 30 वर्ष। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला, सदस्य राज्य विधान परिषद बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? 30 वर्ष। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये जो 1 से लेके 6 तक थे, इनको एक बार रिपीट कर लेते हैं। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष, राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष, उच्चतम न्यायालय के लिए सेवानिवृत्त आयु यानी सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं वो 65 वर्ष, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के सेवानिवृत्ति की आयु होती है बासठ वर्ष। और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? पच्चीस वर्ष। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तीस वर्ष। और सदस्य राज्य विधान परिषद बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तीस वर्ष। तो मित्रों, अगर ये क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं इनको अच्छे तरीके से, जिससे ये पूरी तरीके से दिमाग पर बैठ जाएं। तो पहला क्वेश्चन है कि कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम उन्नीस सौ पचासी में। और भाकपा के संस्थापक कौन थे? एम एन राय उन्नीस सौ पच्चीस। और भाजपा के संस्थापक कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी उन्नीस सौ अस्सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, माकपा के संस्थापक कौन थे? ई एम एस डोंगे उन्नीस सौ चौंसठ। और बसपा के संस्थापक कौन थे? काशीराम उन्नीस सौ चौरासी। और एनसीपी के संस्थापक कौन है? शरद पवार उन्नीस सौ निन्यानवे में इन्होंने इसकी स्थापना की थी, यह शुरू किया था। अनिवार्य न्यूनतम आयु देख लेते हैं। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष और राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष। और उच्चतम न्यायालय के लिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हैं उनके सेवानिवृत्ति की आयु है पैंसठ वर्ष और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए सेवानिवृत्ति आयु है बासठ वर्ष। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष। और सदस्य राज्य विधान परिषद बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष। तो मित्रों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।